हेलो फ्रेंड्स हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है यह हमारा पल्सर 180 UG4 और आज मैं आपको दिखाऊंगा कि इसकी मेगनेट कोईल और आरार यूनिट सही से चलते है या नहीं वो चेक करने का एक बहुत ही आसान तरीका विदाउट टूल्स मल्टी मीटर सभी के पास नहीं होता और सारे टूल्स भी सभी के पास नहीं होते तो इसलिए मैं आज आपको ऐसा तरीका दिखाऊंगा जिससे आप बिना किसी टूल से सिर्फ अपने हाथों से ही चेक कर सकते हैं कि बैटरी चार्जिंग सही से हो रहा है या नहीं चलिए शुरू करते हैं पल्सर का यूजी फोर मोडल जिसमें हेडलाइट और टेलाइट सब कुछ डिसी पे आता है और चाहे वो वनेटी हो वन फिप्टी हो या फिर टूट्वेंटी हो जो भी यूजी फोर मोडल है उसमें सब कुछ फुल्ली डिसी होता है और हेडलाइट का बैटरी पे होना वो तो सब लोग कर लेते हैं लेकिन जो डिसी बाइक आती है उसमें सब कुछ अलग होता है मेगनेट कोईल आरार यूनिट वायरिंग इगनिशन लॉक सब कुछ अलग होता है ऐसा नहीं है कि सिर्फ दो वायर निकालके बैटरी पे लगा दिये तो गाड़ी डीसी हो गई और स्पेशली यह वीडियो डीसी बाइक्स के लिए ही है और ऐसा समर्लों स्पेशली यह यूजी फोर या यूजी फोर पॉइंट फाइव या यूजी फाइव के लिए ही है फिलाल इसकी बैटरी ओके है सब कुछ चल रहा है अब ही मैं दिखा दा हूँ क्या करना है अब यहां पर इसका फ्यूज बॉक्स होता है और हमें बाइक का इंजन अन करना है और इंजन चालू करने के बाद यह फ्यूज को निकालना है यह बाइक में किक नहीं होती तो हम फ्यूज को निकालने के बाद चालू नहीं कर सकते सबसे पहले हम स्टार्टर से इंजन को चालू करेंगे और उसके बाद हम फ्यूज को निकालेंगे इंजन चल रहा है इसका अभी हम फ्यूज को निकालेंगे यह फ्यूज निकाल दिया है हमने और अभी हम देखेंगे कि इसके सारे फंक्षन वर्क कर रहे है या नहीं है कि कि सब कुछ चल रहा है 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 यह यह इंडिकेटर अ कि स्पीडोमेटर कॉंसल सब कुछ प्रॉपरली चल रहा है जैसे चलना चाहिए था वैसा हूं भी चल रहा है मतलब यह गाड़ी अब भी बिना बैटरी के चल रही है और विदाउट बैटरी भी यह प्रॉपरली चल रही है इवन फॉग लेंप भी इसके चल रहे है बिना बैटरी के तो इसका मतलब यह हुआ कि इसका और यूनिट और मैगनेट कोईल सही से चल रहा है तो हमने आज चेक करना सिखा कि बिना मल्टिमीटर के बिना किसी टूल के हम यह सब कैसे चेक कर सकते हैं कि फिर से हमने फ्यूज लगा दिया है और हमारी गाड़ी ओके है तो अगर आपको भी डाउट है कि आपका यूनिट खराब है या मैगनेट कोईल खराब है जो आपकी बैटरी को अच्छे से चार्ज नहीं कर सकता तो आप भी इस तरह से अपनी बैटरी को अपने गाड़ को चेक कर सकते हैं इसके लिए किसी भी टूल की ज़ाउरत नहीं है किसी भी मल्टी मेटर या कुछ भी जवाउरत नहीं है आप घर पे ही कर सकते हो लेकिन यह specially DC Bikes के लिए है वीडियो का देखने के लिए धन्यवाद आपका दिन शुब रहे जई